जिला और मेरा गाँव। एक दिन विशाल अपने मामा जी के घर आया। वह देखता था कि उसके मामा जी बड़ी देर से घर लौटते थे। एक दिन उसने मामा से पूछा,
मामा जी, आप क्या काम करते हैं?
मैं ब्लॉक में काम करता हूं, जिसे विकास खंड भी कहते हैं।
मामा जी, यह ब्लॉक क्या है?
अच्छा, पहले तुम बताओ, तुम्हारे गांव का नाम क्या है और आसपास में कौन-कौन से गांव हैं?
मेरे गांव का नाम रामपुर है और उसके आसपास सीतापुर, काशीपुर, रामनगर आदि गांव हैं। यह न्याय पंचायत क्या है मामा जी?
ठीक है, तुम्हारे गांव जैसे लगभग आठ से दस गांव को मिलाकर न्याय पंचायत बनती है।
ये मुखिया का चुनाव कैसे होता है मामा जी?
ग्रामवासियों द्वारा गांव के मुखिया यानी कि ग्राम प्रधान को वोट देकर चुना जाता है।
यह तो बहुत ध्यान से समझने वाली बात है।
ग्राम प्रधान यानी कि मुखिया के चुनाव के साथ ही एक क्षेत्र विकास समिति के सदस्य का चुनाव भी होता है।
क्या इस क्षेत्र विकास समिति के सदस्यों को कोई और भी नाम से जानते हैं?
हाँ, इसे हम क्षेत्र पंचायत सदस्य भी कहते हैं।
क्षेत्र पंचायत का क्या काम होता है?
क्षेत्र पंचायत को मिलाकर एक ब्लॉक विकास खंड बनता है।
अच्छा, तो ब्लॉक ऐसे बनता है।
आगे सुनो, आज मैं तुम्हें बहुत कुछ बताऊंगा।
अरे वाह, फिर क्या हुआ मामा जी?
क्षेत्र विकास के सदस्य अपने ब्लॉक में वोट के द्वारा क्षेत्र प्रमुख मतलब कि ब्लॉक प्रमुख का चुनाव करते हैं।
तो इसके लिए तो कोई अधिकारी भी होता होगा।
ब्लॉक के अंदर स्थित इन गांवों के विकास के लिए सरकार द्वारा विकास अधिकारी को जिम्मेदारी दी जाती है। हमारे इस ब्लॉक में खंड अधिकारी यानी कि ब्लॉक अधिकारी मैं ही हूं।
आपका काम क्या है मामा जी?
मेरा काम विकास की योजनाओं का लाभ लोगों तक पहुंचाना है।
क्या आप मेरे विकासखंड का काम भी देखते हैं?
नहीं, तुम्हारा गांव हमारे विकास खंड में नहीं है। वहां का काम दूसरे विकास अधिकारी देखते हैं।
अच्छा, तब तो फिर कई विकासखंड होते होंगे।
हाँ, कई विकास खंडों को मिलाकर तहसील बनती है। एक तहसील की सीमा में कई गांव व छोटे शहर आते हैं।
तहसील के काम को देखने वाले अधिकारी को क्या कहते हैं?
तहसील के काम को देखने वाले को तहसीलदार कहते हैं।
मामा जी, आपने बताया कि तहसील की सीमा में कई विकासखंड आते हैं। यह सीमा क्या है?
अच्छा बताओ, तुम्हारे खेत के बराबर में और किसके खेत हैं?
हमारे खेत के आम के पेड़ वाली मेड़ से दूसरे खेत का मेड़ शुरू हो जाता है।
वही मेड़ तुम्हारे खेत की सीमा हुई। जिस तरह तुम्हारे खेत के अगल-बगल में दूसरे खेत हैं, उसी तरह तुम्हारी तहसील के अगल-बगल और भी तहसीलें हैं।
मैं समझ गया मामा जी।
तुम्हें पता है विशाल, कई तहसीलों से जिला अर्थात जनपद बनता है और जिले का कामकाज देखने वाले अधिकारी को जिलाधिकारी कहते हैं। विशाल, तुम्हें पता है तुम्हारे जिले के समान और भी जिले हैं। कुछ जिलों से मिलकर मंडल बनता है।
मामा जी, फिर प्रदेश क्या है?
कई मंडलों से मिलकर प्रदेश बनता है। अपने प्रदेश जैसे और भी राज्य हैं।
मामा जी, हमारा देश कैसे बना?
बहुत सारे राज्यों को मिलाकर एक देश बनता है। यह तो तुम्हें पता ही है कि हमारे देश का नाम क्या है।
हाँ मामा जी, हमारे देश का नाम भारत देश है। मुझे अपने भारतीय होने पर गर्व है।
बहुत खूब विशाल, तुम एक बहुत ही अच्छे बच्चे हो। मुझे लगता है अब तक तुम्हें जिले से संबंधित बहुत कुछ जानकारी मिल गई होगी।
हाँ मामा जी, मैं इन जानकारियों को अपने दोस्तों को भी बताऊंगा। धन्यवाद मामा जी।